हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो आप सभी को आपके अपने YouTube चैनल Mission 2 पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों आज हम क्लास नाइन्थ का हिंदी का 40 मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आज इस वीडियो में करवाने वाले हैं, जो आपके फाइनल परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपकी जो फाइनल परीक्षा है बच्चों क्लास नाइन्थ का हिंदी का, वो एक मार्च 1 मार्च फर्स्ट सेटिंग में होने वाला है, ठीक है। और उसके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना और अपने उन सभी साथियों को शेयर जरूर कर देना जो क्लास नाइन्थ में होंगे और अपने फाइनल परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चन बच्चों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सारे ऑफिशियल क्वेश्चन है मॉडल पेपर के, तो ये वीडियो को आप पूरा अंत तक जरूर देखना, ठीक है। चलिए हिंदी में जो सबसे पहले आपका क्वेश्चन दिया रहेगा ना, वो आपका एक गद्यांश दिया रहेगा। आपको गद्यांश को बहुत ही ध्यान से पढ़ना है और ध्यान से पढ़ करके इससे कुछ रिलेटेड सवाल पूछे जाएंगे, उसका जवाब देना है, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं हम लोग फटाफट। क्या है, एक समय था जब पानी सब जगह मिल जाता था, बिल्कुल, इसलिए इसे कोई महत्व नहीं देता था। जब सब जगह पानी मिल जाता था तो इसको कोई वैल्यू देता ही नहीं था, ठीक है। लेकिन तेजी हुई तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या और जीवन शैली में आए परिवर्तन के कारण जल दुर्लभ हो गया है, ठीक है। जनसंख्या जैसे जैसे बढ़ता गया अब पानी की कमी होती गई है, ठीक है। इसी दुर्लभता के कारण जल का आर्थिक मूल्य बढ़ गया है। देखते हैं अब जो जल है वो पैसा से मिलने लगा है, ठीक है। अब तक जल की प्रमुख मांग फसलों की सिंचाई के लिए होती थी, लेकिन अब उद्योगों और घरेलू के लिए भी जल का बहुत आवश्यकता है, ठीक है। उद्योग फैक्ट्री वगैरह में भी बहुत ज़रूरी है, घरेलू उपयोग के लिए भी ज़रूरी है। इसलिए जल अब एक बहुमूल्य संसाधन बन गया है। मतलब क्या, कैसा संसाधन बन गया है? बहुमूल्य संसाधन बन गया है, ठीक है। नगरीय और ग्रामीण क्षेत्रों में पीने के पानी की मांग बिल्कुल अलग अलग तरह की होती है। आइए सबसे पहले नगरीय क्षेत्रों में जल की समस्या का अध्ययन करें। तो ये हम लोग पैराग्राफ पढ़ लिए, ठीक है। ये हम लोग गद्यांश को पढ़ लिया। अब देखिए इससे कुछ रिलेटेड सवाल पूछा जाएगा, बहुत ही आसान आसान पूछा जाएगा, ठीक है। क्या है, एक समय जब सब जगह क्या मिल जाता था? जंगल, पत्थर, बालू, जल। अभी जल के बारे में पढ़ रहे थे। एक समय जब था कि जल सभी जगहों पे मिल जाता था, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल सही हो जाएगा बाबू। चलिए दूसरा नंबर सवाल दिया हुआ है, एक समय किसको कोई महत्व नहीं दिया जाता था? तो जल को नहीं दिया जाता था महत्व। अभी हम लोग जस्ट पढ़े कि एक समय था जो कि जल को महत्व देवे नहीं करता था, क्योंकि हर जगह मिल जाता था जी हाँ। चलो तीसरा नंबर में देखो बाबू क्या दिया हुआ है, अब जल कैसा संसाधन बन गया बन गया है? तो अभी हमने क्या बताया कि अमूल्य, बहुमूल्य, मूल्ययुक्त या मूल्य रहित। तो अब जो संसाधन बन गया वो बहुमूल्य संसाधन बन गया है जल, वो तो ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो आगे देखो, नगरीय शब्द में क्या प्रत्यय है, ठीक है। नगरीय शब्द में क्या प्रत्यय है? तो प्रत्यय का मतलब होता है बच्चों कि जो शब्द के लास्ट में लगता है ना, वही उसका प्रत्यय होता है। यहाँ पे क्या है, नगरीय, ठीक है। क्या है, नगरीय। तो लास्ट में क्या आ रहा है, ई आ रहा है। क्या आ रहा है, ई, इसलिए इसका प्रत्यय क्या हो जाएगा, ई। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही हो जाएगा। चलिए एक और छोटा सा गद्यांश दिया, इस गद्यांश को पढ़ते हैं और इससे रिलेटेड कुछ सवाल पूछे जाएंगे, जवाब देना है, ठीक है।
क्या है, आदमी की पहचान उसकी भाषा से होती है। बिल्कुल, आदमी की जो पहचान होती है ना उसकी भाषा से होती है, उसकी लैंग्वेज से होती है, और भाषा संस्कार से बनती है। भाषा कैसे बनती है? संस्कार से बनती है। जिसके जैसे संस्कार होंगे वैसे ही उसकी भाषा होगी। जब कोई आदमी भाषा बोलता है तो साथ में उसके संसार सं, संस्कार भी बोलते हैं। यही कारण है कि भाषा के शिक्षक का दायित्व बहुत गुरुत्वतर और चुनौतीपूर्ण है। परंपरागत रूप में शिक्षक की भूमिका इन तीन कौशलों तथा बोलना, पढ़वाना, लिखवाना तक सीमित कर दी गई है। केवल यांत्रिक कौशलों किसी जीती जागती भाषा का उदाहरण नहीं हो सकते हैं। सोचना और महसूस करना दो ऐसे कारक हैं जिनमें भाषा सही आकार पाती है। इनके बिना भाषा संस्कार नहीं बन सकती। इसके बिना भाषा युगों युगों का लंबा सफर नहीं तय कर सकती व इनके बिना कोई भाषा किसी देश या समाज की धड़कन नहीं बन सकती। चलिए इससे कुछ रिलेटेड सवाल है उसका जवाब देते हैं। चलिए एक दो लाइन और है, इसको भी पढ़ लो। केवल संप्रेषण ही भाषा नहीं है, दर्द और मुस्कान, दर्द और मुस्कान के बिना कोई भी भाषा जीवंत नहीं हो सकती। चलिए, आदमी की पहचान किससे होती है? तो आदमी की पहचान जो किससे होती है, उसकी भाषा से, उसके पहनावे से, उसके खान पान से, उनके शिक्षा से। तो आदमी का जो पहचान होता है उसके भाषा से होता है, उसका लैंग्वेज से होता है, ठीक है, कि आप किस तरीके से बात कर रहे हो, ठीक है। सिक्स नंबर देखो क्या है, भाषा के कौशल कौन कौन से हैं? तो पढ़ना, लिखना, बोलना, अभी हमने जस्ट पढ़ा तो तीनों है, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट हो जाएगा। आदमी की भाषा से उसके बारे में क्या पता चलता है, ठीक है, वह कितना पढ़ा लिखा है, वह कितना समृद्ध है, उसके संस्कार कैसे हैं, वह कितना चतुर है, ठीक है। तो आदमी का जो भाषा है ना उससे संस्कार का पता चलता है, उसका कल्चर का पता चलता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा। चलिए अगला देखो क्या है सवाल, कोई भी भाषा किसके बिना जीवंत नहीं हो सकती? दर्द व मुस्कान के बिना, अभ्यास के बिना, समर्थन के बिना, व्यवहार के लाए बिना, ठीक है। तो किसके बिना जो है जीवंत नहीं हो सकती? तो अभी जस्ट हम लोग पढ़े दर्द व मुस्कान के बिना, है ना। चलिए आगे देखो, कुछ पत्र दिया हुआ है, पत्र में एक खाली स्थान दिया रहेगा और इसमें आपको सही सही भरना है। तो आपको क्या करना है ना, सबसे पहले पत्र को पूरा पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद आपको समझ में आएगा कि कहाँ क्या भराएगा। सेवा में नगरपालिका डैश रांची सड़कों की नगर नालियों डैश हेतु महोदय निवेदन के साथ है कि कृष्णा नगर मोहल्ले का निवासी हूँ, मेरे मोहल्ले की नलियों और सड़कों में गंदगी भरी हुई है, अतः अनुरोध है कि मेरे डैश में नालियों और सड़कों की गंदगी की नियमित तौर पर सफाई करने की कृपा करें और का खागा, है ना। चलिए तो सबसे पहला नाइन नंबर में देखो क्या भराएगा। तो नाइन नंबर में क्या भराएगा, सेवा में नगरपालिका अध्यक्ष के पास लिख रहे हैं। किसके पास लिख रहे हैं आप पत्र? अध्यक्ष के पास। तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा नाइन का। चलिए टेन नंबर में क्या भराएगा, देखो टेन नंबर में क्या भराएगा, सड़कों एवं नालियों की क्या हेतु, बचाव हेतु, रक्षा हेतु, सफाई हेतु या खुदाई हेतु। भाई सड़क और नाली का सफाई ना करेंगे जी, तो सफाई करेंगे तो ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट हो जाएगा। चलो आगे देखो, महोदय महोदय निवेदन के साथ क्या करते हैं भाई, कहना चाहते हैं या फिर कहे, सुने, सुने, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा कहना। निवेदन के साथ कहना है कि मैं कृष्णा नगर मोहल्ले के निवासियों, मेरे मोहल्ले की नलियों और सड़कों की गंदगी भरी हुई है, अतः अनुरोध है कि मेरे, कहाँ कहाँ का बात कर रहा है, गांव, नगर, शहर, मोहल्ला, मोहल्ला का ना बात कर रहा है जी। मैं अतः अनुरोध है कि मेरे मोहल्ले में नलियों और सड़कों की गंदगी की नियमित तौर से सफाई करने की कृपा करें, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा विश्व भाजन काखा गा, सोनू मोनू गट्टू मोटू सोटू जो भी होगा काखा के जगह में, ठीक है, लेकिन यहाँ पे विश्व विभाजन होगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं, यहाँ पे क्या है, सम्राट का स्त्रीलिंग का क्या होगा? सम्राट का स्त्रीलिंग क्या होगा? सम्राटी, रागी, सामग्री या फिर महारागी, ठीक है, तो सामग्री हो जाएगा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा सम्राट का, ठीक है। नूतन का विलोम क्या होगा? नवीन, अवनत, नया, ठीक है। नूतन का मतलब होता है बच्चों नया, ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा? पुरातन। इसका विलोम क्या हो जाएगा? उल्टा क्या हो जाएगा? पुरातन, पुराना, है ना। आंख का पर्यायवाची कौन नहीं है? ठीक है, चक्षु, कर्ण, नयन, दृष्टि। तो आंख का मतलब चक्षु भी हम बोल सकते हैं, नयन भी बोल सकते हैं, दृष्टि भी बोल सकते हैं, लेकिन कर्ण नहीं बोल सकते, ये पर्यायवाची इसका नहीं है भाई, क्योंकि ये कान का पर्यायवाची है, तो ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग, पुस्तक का बहुवचन होगा, तो पुस्तक का क्या हो जाएगा? पुस्तकालय, पुस्तिका, पुस्तकें, पुस्तकाएं। तो पुस्तक का हम लोग क्या बोलेंगे? पुस्तकें। क्या बोलेंगे? पुस्तकें। प्रसाद, प्रसाद का सही अर्थ भेद क्या होगा? ठीक है, तो इसका हो जाएगा कृपा महल। क्या हो जाएगा? कृपा महल। एड़ी चोटी एक करना मुहावरे का क्या अर्थ है? एड़ी चोटी लगा दो भाई, मतलब अत्यधिक परिश्रम। क्या हो जाएगा? अत्यधिक परिश्रम, अत्यधिक मेहनत। तो ऑप्शन नंबर दूसरा इसका राइट हो जाएगा। आंखों का तारा होना का मुहावरे का क्या अर्थ है? तो आंखों का तारा होना, अत्यधिक प्यारा होना, आंख की बीमारी होना, सुंदर होना, दिन में तारा दिखना। तो आंखों का तारा होना इसका मतलब क्या होता है? अत्यधिक प्यारा होना। क्या होता है? अत्यधिक प्यारा होना। तो ऑप्शन नंबर वन इसका सही हो जाएगा। चलिए आगे देखो, निम्न में से सरल वाक्य को उदाहरण दे। सरल वाक्य मतलब सिंपल सा लैंग्वेज, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पानी बरस रहा है, वर्षा हो रही है और बादल गरज रहे हैं, ठीक है। शिक्षक ने कहा कि कल वर्षा होगी, काश आज वर्षा होगी। तो देखिए ये तो नहीं होगा, ठीक है, काश आज वर्षा होगी नहीं है। शिक्षक ने कहा कल वर्षा होगी, ये भी नहीं होगा, वर्षा हो रही है तो ये भी संयुक्त वाक्य हो जाएगा। पानी बरस रहा है, ये सिंपल वाक्य है बच्चों, ठीक है, सरल वाक्य है, ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा। मानव का सही विशेषण रूप क्या होगा? तो मानवीय। देखिए ये वाला जो वर्ड लिखा हुआ है ना सही लिखा हुआ है, बाकी देखो मानवीय, मानवीय, मानविक गलत है, ठीक है, लेकिन ये सही है, ठीक है, तो ये सही हो जाएगा। अगला सवाल देखो बच्चों, निम्न में से परि मानवाचक विशेषण कौन है? परिमाण, परिमाण मतलब कि कुछ परिमाण होना चाहिए उसका, ठीक है। तो एक किलो आलू सब्जी चौथा दही, तो एक किलो आलू ये क्या है बच्चों? परिमाण है। क्या है? परिमाण। एक किलो, सिर्फ आलू रहता तो नहीं होता, लेकिन यहाँ पे एक किलो, दो किलो, चार किलो लिखा रहेगा तो हो जाएगा वो, ठीक है। नीर उपसर्ग से निर्मित शब्द छाटिए, तो नियम, निषेध, निपात, निर्जन। तो निर, निर से क्या बनेगा? निर्जन। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट हो जाएगा। आई प्रत्यय किसमें लगा है? तो भलाई में, भली में, उपजाऊ में, पहाड़ी में। तो सिंपल से पता चल रहा है भाई, आई किसमें लगा हुआ है? भलाई में लगा हुआ है, भलाई आई लास्ट में है ना। भलाई कर भला होगा, बुराई कर बुरा होगा। चलिए क्या है अगला सवाल, दो बैलों की कथा के आधार पर सबसे अधिक बुद्धिहीन पशु कौन है? बुद्धिहीन मतलब कि सबसे बेवकूफ है ना, कौन है? गधा, गाय, भैंस, बकरी। तो गधा को हम लोग सबसे बेवकूफ कहते हैं, पता है ना। कितना गधा है जी, समझ में नहीं आता है तुम लोगों को, है ना, समझ रहे हो बात को। चलो अगला सवाल, नाना साहब की पुत्री का क्या नाम है? तो देवी मैना नाम था, ये तो सबको पता है, बच्चा बच्चा लोग को पता है। अगला सवाल देखो, तिब्बत में सबसे खतरनाक स्थान को क्या कहा जाता है? सांडे, ढांडे, भांडे, तिहाड़, डांडे। तो डांडे बोला जाता था। क्या बोला जाता था? डांडे। सांवले सपनों की याद में बर्ड वाचर किससे कहा गया? तो सलीम अली को कहा गया बच्चों, सबको पता है, है ना, पक्षी विज्ञानी थे वो। मेरे बचपन के दिन किस प्रकार का पाठ है? तो ये संस्मरण है, संस्मरण याद रखेगा, ठीक है। महादेवी वर्मा को कविता सुनाने पर पूरा हो, हो भाग कहा जाता है जी, कहा गया। महादेवी वर्मा को कविता सुनाने पर पुरस्कार स्वरूप कैसा कटोरा मिला? तो चांदी का कटोरा मिला था। किसका कटोरा? चांदी का। कबीर के अनुसार मानसरोवर क्या है? तो ये मन या मानस है। क्या है? मन या मानस। सर्दी हो गया मेरा। चलिए अगला क्या है, पाखा पाखी का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? ठीक है, तो पंख, पच, पच विपच, पंखा, निरपच। ठीक है, पाखा पखी का मतलब होता है पच विपच। क्या होता है? पच विपच। वाक किसकी रचना है भाई? तो वाक जो है ललित की रचना है। किसकी रचना है? ललित की। अगला सवाल देखो यहाँ पे क्या है, एक भारतीय आत्मा के नाम से कौन प्रसिद्ध है? माखनलाल चतुर्वेदी, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत, केदारनाथ अग्रवाल। तो एक भारतीय आत्मा काफी इंपॉर्टेंट सवाल है बच्चों, माखनलाल चतुर्वेदी को एक भारतीय आत्मा, ठीक है, के नाम से बहुत ज्यादा प्रसिद्ध थे। अगला सवाल देखो, मेघ आए कविता में किस ऋतु का वर्णन किया? वसंत, वर्षा, शिशिर, ग्रीष्म। ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा बच्चों वर्षा ऋतु, पावस ऋतु, तो ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा। प्रश्न की प्रश्न की भांति किसे लिखा जाना चाहिए? ठीक है, भक्तों का मंदिर जाना, जादूगर का कर्तव्य दिखाना, बच्चों का पर काम पर जाना, भिक्षुक की दीनता को। ठीक है, तो बच्चों का काम पर जाना, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा।
अगला सवाल देखिए, माटी वाली पाठ के लेखक का क्या नाम है? तो विद्यासागर नौटियाल, जगदीश चंद्र माथुर, फणीश्वर रेणु, मृदुला मृदुला गर्ग। ठीक है, तो विद्यासागर नौटियाल, ठीक है, जो माटी वाली पाठ के लेखक का नाम है ना, विद्यासागर नौटियाल। अगला सवाल देखिए क्या दिया हुआ है यहाँ पे, रीढ़ की हड्डी एकांकी में उमा की माँ का क्या नाम था? तो उमा की माँ का नाम क्या था? सीता, राधा, प्रेमा, रामा। ठीक है, तो प्रेमा नाम था। उमा की माँ की नाम क्या था? प्रेमा। चलिए लास्ट सवाल देखते हैं मेरे प्यारे बच्चों क्या है, माटी वाली ने दो रोटियों में से एक रोटी क्यों छिपाई? तो पुत्री के लिए, पुत्र के लिए, पड़ोसी के लिए, बूढ़े पति के लिए। तो बूढ़े पति के लिए एक रोटी छिपाई थी माटी वाली। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट हो जाएगा। तो ये था मेरे प्यारे बच्चों आप लोग का चालीस महत्वपूर्ण सवाल। मुझे आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ठीक है, और पसंद आया तो हमारे इस वीडियो को क्या करना है, आपको लाइक करना है। ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर देना है। ठीक है, और इसी तरीके का वीडियो पाने के लिए मेरे प्यारे बच्चों आप हमारे एक प्यारा से एक नीचे कमेंट कर देना। ठीक है, आपको वीडियो और भी मिलेगी। ठीक है, जिस तरीके से हम साइंस, ठीक है, साइंस का, एसएसटी का, मैथ का अलग अलग प्लेलिस्ट बना दिए, उसी तरीके से हिंदी का भी बन जाएगा। ठीक है, हिंदी का भी बना दिए हैं। ठीक है, वो भी देख सकते हैं। इंग्लिश का सारा सब्जेक्ट का आपका तैयारी प्लेलिस्ट से बाय प्लेलिस्ट करके आप देख सकते हैं। ठीक है, वहाँ पे बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा, सब वीडियो को जरूर देखना। ठीक है, चूंकि ऑब्जेक्टिव है यहाँ पे आपका नाइन्थ का एग्जाम कैसे होने वाला है, तो ऑब्जेक्टिव होने वाला है, और ऑब्जेक्टिव में जितना क्वेश्चन करोगे बच्चों उतना अच्छा होगा आपके लिए। ठीक है, उतना अच्छा होगा जितना ज़्यादा करोगे, क्योंकि यहाँ पे तो रटने वाला काम नहीं, बस एक एक बार देखते जाओ, एक एक बार देखते जाओ, दिमाग लगाते जाओ, प्रैक्टिस करते जाओ, होते जाएगा। इसलिए जितना से ज़्यादा आपको वीडियो मिलता है हमारे चैनल पे, आपको सारा का सारा वीडियो देखना है। बता रहे हैं कि उसी में से आपको सारा क्वेश्चन मिल जाएगा एग्जाम में, टेंशन नहीं लेना है। ठीक है, चलिए फिर बाकी मिलते हैं, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लो। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.